अपने 135 वे स्थापना दिवस के मौगे पर असम से लेकर गुवाहाटी तक कॉंग्रेस ने हला बोला है असम से गुवाहाटी में राहूल गांधी ने रेली की असम में पहुचा है राहूल गांधी ने कहा चुनाओं से पहले में भविश्वानी की थी अगल बीजेपी सत्ता में आई तो असम में एक बार फिर हिंसा होगी दुख की बात ये है कि ये सच हो गया उन्होंने कहा कि असम में 15 साल पहले आया था तब मुझे राज्य की संस्क्रती के बारे में इतनी जानकारी नहीं थी लेकिन आप सभी से मिलने के बाद ही मुझे असम के महान इतिहास और विरासत के बारे में पता चला भाजपा पर हमला बोलते हुए राहूल गांधी ने कहा कि नफरत और गुस्से में असम आगे नहीं बढ़ेगा खुशी और दुख में आपके साथ खड़ा हूँ बीजेपी युवाओं को मानना चाहती है बीजेपी हमारी संस्क्रती और इतिहास पर हमला कर रही है आज भारत में सबसे ज़ादा बेरोजगारी है पिये मोदी का काम नफरत फैलाने वाला और देश बाटने वाला है साथ ही उन्होंने कहा कि आसम को नागपूर नहीं चलाएगा आसम को आरेसेस की चड़ी वाले नहीं चलाएंगे आसम को आसम की जनता चलाएगी subscribe our channel and press the bell icon for more updates